एवरीवन welcome back. एक बार फिर सबको स्वागत है एक न्यू वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो टाटा स्टील की तरफ से वैकेंसी आया हुआ Junior engineer trainee यानी जेट का जो वैकेंसी आया हुआ दोस्तों, उसका डिटेल सिलेबस के बारे में। दोस्तों जो अगले बार 2023 में जिस सिलेबस से क्वेश्चन पूछा गया था वही सिलेबस यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और आप लोग को ब्रांच वाइज यहाँ पे ए टू जेड सिलेबस आप लोग को Telegram चैनल पे पीडीएफ द्वारा मिल जाएगा, तो हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो में आप लोगों को क्वेश्चन टाइप बताऊंगा, कितने मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, नेगेटिव मार्क्स कितना का होता है, होता है भी नहीं होता है, और कहाँ से परसेंटेज ऑफ क्वेश्चन बताऊंगा कि कितना परसेंट टेक्निकल रहता है, कितना परसेंट नॉन टेक्निकल रहता है। तो बस से पहले दोस्तों जितने भी स्टूडेंट ने अभी तक नोटिफिकेशन को नहीं देखा एक बार देख लीजिएगा, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। आप लोगों को मैं एक बार ब्रांच बता देता हूँ कौन कौन से ब्रांच वाले स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें क्वालिफिकेशन डिप्लोमा और डिग्री चाहिए। बात करते हैं ब्रांच का, तो mechanical, electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical और सिविल इंजीनियर वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आइए और एक बात दो, और दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में एक बार आप लोगों को रिकॉल करना चाहता हूँ कि इसका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है आठ जनवरी से, जो कि उन्नीस जनवरी तक चलेगा। और इसका एडमिट कार्ड आप लोगों को बारह फरवरी को देखने को मिल जाएगा। और यहाँ इसका आ, टेस्ट होगा, जो आप लोग का एग्ज़ाम होगा वो आप लोग अठारह फरवरी को ही होगा, ठीक है। ये फिक्स है, ये इंपॉर्टेंट डेट्स है, आप लोग याद रख लीजिए। और इससे रिलेटेड जो भी डाउट है ना, वो डाउट को लेकर मैं एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा कि कौन कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे आप लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि ओबीसी स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, इसका पेमेंट इशू क्या आ रहा है, एक एक चीज़ आप लोगों को वीडियो मिलेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो का सिलेबस की और आप, आप लोगों को सिलेबस बताते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट सिलेबस है दोस्तों। आप सिलेबस के अनुसार तैयारी कीजिए तो आप लोगों का हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन आप लोगों का हो जाएगा। सिलेबस की बात करें तो सबसे पहले आपका एग्जाम मोड की बात करें तो आप लोगों को वहाँ पर भी लिखा है ऑनलाइन रिटर्न एग्जाम होगा, सेंटर बेस आप लोगों का होगा। सेंटर काफ़ी बढ़िया से चुनिएगा क्योंकि सेंटर में अगली बार बहुत दिक्कत हुआ था। आप जिस हिसाब से सेंटर सेलेक्ट करोगे आपको वहीं जाके एग्ज़ाम देना पड़ेगा। किसी भी हाल में आप लोगों का सेंटर और एग्ज़ाम डेट यहाँ पे कैंसिल नहीं करता टाटा स्टील। क्वेश्चन टाइप की बात करें तो आप लोग एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल क्वेश्चन यहाँ पे हंड्रेड या नब्बे हो सकता है, ठीक है। हंड्रेड या नब्बे क्वेश्चन यहाँ पे हो सकता है, दो चीज़ यहाँ पे आ, रहता है। नंबर ऑफ मार्क्स की बात करें तो हंड्रेड मार्क्स रहेगा। यदि एक क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यदि एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहता है तो आप लोग हंड्रेड मार्क्स का होगा। यदि एक क्वेश्चन यहाँ पे तीन मार्क्स का होगा तो यहाँ पे तीन सौ नंबर का आप लोग का एग्जाम होगा। कभी कभी नब्बे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, कभी कभी हंड्रेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो आप लोग हंड्रेड मान के चलिए, हंड्रेड क्वेश्चन आप लोग से पूछा जाएगा। टाइम की बात करें तो टाइम आप लोग को दिया जाएगा एक सौ बीस मिनट। एक सौ बीस मिनट आप लोग का समय होगा, उसी समय से आपको यहाँ पे अपना एग्ज़ाम को कंप्लीट करना है।
अब बात करते हैं कहाँ से कितना क्वेश्चन पूछेगा, सब्जेक्ट, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल। तो सब्जेक्ट की बात करें तो जो भी आप लोग का डिप्लोमा में ब्रांच है, जो भी आप लोग का बीटेक में ब्रांच है, उससे आप लोग का अस्सी क्वेश्चन पूछेगा या फिक्स है। ज़्यादातर ज़्यादातर क्वेश्चन दोस्तों आप लोग का स्टेटमेंट होगा। आ, बात करें तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन 10 से 15 आप लोग का क्वेश्चन न्यूमेरिकल पूछे जाएंगे। उसके बाद जितना भी क्वेश्चन होंगे वो नॉर्मल क्वेश्चन होंगे, मॉडरेट टू हाई लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं टाटा स्टील में। बाकी यहाँ पे जो 20 क्वेश्चन होता है ना, सबसे ज़्यादा यहाँ पे स्टूडेंट फंसते हैं, जो कि पूछे जाता है आईओटी से, इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड लर्निंग आईओटी, ठीक है, इससे 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसका पूरा क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएगा आपको हमारे यूट्यूब चैनल में जाके आप चेकआउट कर सकते हो। बाकी इसका क्लासेस भी आप लोगों को लेकर आया हूँ, ठीक है। कुछ जो क्वेश्चन होते हैं ना, ये सेफ्टी से भी कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग को सेफ्टी वाला भी क्वेश्चन को आप लोगों को देख के जाना है, क्योंकि इसमें एक आध दो क्वेश्चन फिगर के साथ साथ आप लोग सेफ्टी रिलेटेड पूछा जाता है, तो ये सब को आप लोगों को देखना होगा। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं मार्क्स के बारे में। तो आप लोगों का मैंने करेक्ट आंसर पे आप लोगों को एक मार्क्स मिलेगा यदि एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा तो, और इनकरेक्ट क्वेश्चन यदि आप करोगे तो यहाँ पे नेगेटिव मार्क रखा गया है, ठीक है। पॉइंट टू फाइव यहाँ पे नेगेटिव मार्क्स होता है या zero point three three marks यहाँ पे नेगेटिव मार्क्स होता है। तो यहाँ इसमें दोस्तों नेगेटिव मार्क्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को जब एग्ज़ाम दोगे तो इस चीज़ को ध्यान में रखना होगा कि इसमें नेगेटिव मार्क है, और काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जब नहीं आते हैं तो आराम से वो क्वेश्चन को लगा देते हैं, बाद में बोलते हैं कि सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ, क्योंकि इस एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग रहता है। इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान में रख के एग्ज़ाम का तैयारी करना है। आप लोगों को ज़्यादा जितना हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को पॉजिटिव ही आंसर करके आना है। नेगेटिव मारोगे तो आप लोग सिलेक्शन में पीछे हो जाओगे। बाकी अगले बार का कट ऑफ कितना गया था, आ, क्या कौन से कैटेगरी का कितना कट ऑफ रहा था, ये भी आप लोगों को एक प्रॉपर वीडियो मिल जाएगा, जिसमें आप लोग एक अंदाज़ा हो जाएगा कि इतना तक कट ऑफ गया हुआ था। बाकी अगले साल का क्वेश्चन मैंने अरेंज करके रखा हूँ, तो अगले साल का क्वेश्चन भी आपको मिल जाएगा Telegram ग्रुप में। आपको हो गया तो मैं यहाँ पे डिस्कस कर लूँगा, तो नीचे कमेंट कर देना। और हर एक ब्रांच वाइज, हर एक ब्रांच वाइज आप लोगों को सिलेबस आपको Telegram ग्रुप में मिल जाएगा, क्योंकि एक एक ब्रांच के यदि मैं यहाँ पे क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करने लगूँ तो काफ़ी लंबा वीडियो बन जाएगा। तो Telegram ग्रुप का लिंक नीचे मिल जाएगा, जाके ज्वाइन हो जाएगा। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।